What is safety shortcut? तो आज हम बात करने वाले हैं safety shortcut के बारे में कि ये होता क्या है? तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसे अच्छे से समझते हैं तो workplace पर safety shortcut का जो मतलब होता है वो है कोई भी ऐसा action लेना या कोई भी ऐसा decision लेना जो की workplace पर established protocols और guideline को break करता हो जबकि उस shortcut को लेने का primary reason ही यही होता है कि उससे time को और efforts को save किया जा सके लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि ऐसा करने से आप जाने अनजाने में safety के साथ compromise कर रहे होते हैं और जिसकी वज़ा से accident और injuries होने का बहुत risk होता है तो ये ध्यान रखें कि workplace पर अगर आप safety shortcut लेते हैं तो इससे आपको extremely dangerous situation और serious consequences को phase करना पड़ सकता है और ये safety shortcut कुछ इस तरह के हो सकते हैं जैसे किसी process के दौरान उनके steps को skip करना वर्क के दौरान improper tools और equipment का use करना और वर्क के दौरान proper and adequate personal protective equipment को wear ना करना तो इन सारी चीजों को जो fundamental issues हैं वो ये होता है कि established safety protocols को follow ना करना या फिर उसे ignore कर देना I hope आपके लिए ये वीडियो useful होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like करते हैं और चैनल को subscribe करते हैं वीडियो को अपनी friends and family के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और comment करके बताएं नेक्स वीडियो अपको से टॉकिर रेेओं झाज बताएं ONए